मेरे ख्याल से उन्हों बजन आर्टिस्ट आई फिल्ग्रिमेज बन जाता है जैसे कि वो मूर्ति स्थापन होता है ना तो फिर उसमें हम लोग विश्वास करते शुरू करते है फिर फिल्ग्रिमेज जैसे हो जाता है एक पोट्ट बन जाता है इतना इंपर्टन हो जाता है कि हमको जाना ही चाहिए हुगा है अच्छा हो जाता है जिसमें ऐसा कुछ गैलरी एक्जिबिशन कमेर्शियल टाइप का नहीं है लेकिन यहां टोटल पैकेज ओफ एवरीटिंग आर्ट रिलेटेट कुछ भी है और आर्ट भी इतना ब्रॉडर एस्पेक्ट में हो आता है कि वार्ट जिस्ट विज्वालाइट की ऐसा कुछ नहीं है कि पेंटिंग है कि स्कुल्क्चर है ऐसा नहीं है लोग सोच सकता है यह क्यों होता है इतना पैसा खरज करके क्या इसका फाइदा क्या है इमीडियेट तो ओवर नाइट फाइदा कुछ होता नहीं है फाइदा होता है जब हम तीन महीना बाद बीनाले के बाद सोचता है एक मेमोरी अच्छा वह एक्सिशन देखाता है वहां किसी के साथ मैंने अच्छा बाद से एई सबसी इंपॉर्टन है बीनाले वह और अच्छा लगदा है क्योंकि वहां वह बिजनेस का कुछ होता नहीं है वह स्टेफ एक्दम लेक ननप्रफित और वहां आर्टीस्ट जो इन्वाइटेड होता है वह जादा एक्स्परिमेंटाल काम कर सकते है और ये नेक्स जेनरेशन या या यांग आर्टीस्ट या कोई भी आर्टीस्ट या आम लोग भी देखते हैं जिनका मोन में होता है कि आर्ट तो बिजनेस के लिए है ये सेल करते है आर्ट बस इस टाइब का आर्टिस्ट का कामी आर्ट होता है कोई सोचेगा नहीं कि ये प तो यह यह सब इवेंट जो होता है यह तो लेके आते हैं कर दो लेके आते हैं